Hello everyone, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरी वीडियो में। हर्षित जैन जी का मेरे पास कमेंट आया है, वो कहते हैं हेलो भाई, भाई यार मेरे पास भी activa 125 bs6 है, उसमें मेरे को Floor Mat की प्रॉब्लम है। जब भी मैं स्कूटी चलाता हूँ तो वो मेरे लेग्स के साथ यानी कि उनके पैर के साथ आगे को निकलता चला जाता है एंड हमेशा लूज़ रहता है, कभी कभी पूरा बाहर आ जाता है। कुछ सॉल्यूशन बताओ, मेरा मैट कंपनी फिटेड वाला है, लोकल वाला नहीं है। यानी कि लोकल वाला उनके पास कोई भी सिस्टम नहीं, लोकल वाला कोई भी काम है उन्होंने करवा के नहीं रखा है अपनी गाड़ी में। अब देखिए मैट यहाँ पे दो टाइप्स के हैं। अब मुझे ये नहीं पता वो बोल रहे कंपनी फिटेड, तो हो सकता है उनके पास ये वाला जो कंपनी से इंस्टॉल्ड मैट आता है वो ये वाला है। अब देखिए क्या है कि मैंने ऊपर से भी ये वाला मैट इंस्टॉल करवा के रखा हुआ है, जो कि सिर्फ आपके ये जो accessories के पार्ट से इससे आपका कवर हो जाता है, ठीक है ना, यहाँ पे फिक्स हो जाता है। लेकिन अगर उनके पास फॉर एग्जाम्पल कि अगर उनके पास ये वाला मैट नहीं तो उनके पास ये वाला मैट जो एक सेकंड मैं दिखा दूँ आपको, ये देखिए उनके पास ये वाला मैट जो है इंस्टॉल्ड है, तो वो कह रहे हैं कि मेरे पैर के साथ साथ वो आगे खिसकता चलाता है। तो ये जो यहाँ पे आपके जो ये बटन, ये जो हुक रहते हैं, हो सकता है पॉसिबल हो सकता है कि ये जो हुक है उनके ख़राब हो चुके हैं या फिर टूट चुके हैं। ये जो हुक देख सकते हैं ना, ये बटन हुक वाले जो रहते हैं, रबर हुक वाले, ये हो सकता है इसके अंदर फिक्स नहीं बैठ रहे हैं। अगर, अगर फिक्स बैठ रहे हो तो कभी-कभी क्या होता है, ये मैट जो है फटने की कंडीशन में, यानी कि फटने लग जाते हैं। तो ये देखना है कि आपको ये वाली जो प्रॉब्लम है वो आपके साथ ना हो, यानी कि ये इस साइड भी है, मिडिल में भी है एंड उस साइड में भी सेम टू सेम आपको इस तरह का आपको हुक मिलेगा। तो आपको चेकआउट ये करना है कि आप में ये वाली प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। लेकिन अगर मान लीजिए मैंने ये मैंने ये एज्यूम कर लिया कि आपका ये वाला तो ठीक है, लेकिन मान लीजिए आपके में ये वाले में गड़बड़ है, तो हो सकता है कि यहाँ से वो जो आपकी प्रॉब्लम जो accessories से इंस्टॉल है, यानी कि इसके ऊपर जो है, देखिए अब यहाँ पे मैं दो चीज़ों कवर करना चाहूँगा। पहली बात तो ये है कि मान लीजिए कि कंपनी वालों ने आपकी उसके ऊपर जो है accessories को फिट नहीं किया, यानी कि ऐसे एज सिंपली इसको रख दिया है, यानी कि जो ऊपर वाला जो मैट आता है इसको सिंपली इसके ऊपर रख दिया गया है। और सेकेंडली अगर आपका ये वाला accessories के साथ अगर आपको फिक्स है, जैसे देखिए नट बोल्ट इसके ऊपर लगा हुआ है, तो अगर इस तरह से फिक्स है तो हो सकता है कि यहाँ से ये फट गया हो, यानी कि वो पूरा यहाँ से चिथड़ गया होगा, यानी कि फट चुका होगा, जिसकी वजह से वो आगे की तरफ खिसकता चला आता है। अब फटा अगर नहीं है तो ये हो सकता है कि इसके नीचे अगर दबा हुआ नहीं है, लेकिन अगर दबा हुआ भी नहीं तो इसको देख लीजिएगा कि ये कहीं लूज़ ना हो, आपका accessories का पार्ट जो है लूज़ ना हो। एंड अगर लूज़ नहीं है तो ये देख लीजिए ये वॉशर यहाँ पे लगा हुआ है, वो वॉशर इंस्टॉल्ड होना चाहिए आपका। तो ये सारी चीज़ें आपको चेकआउट कर लेनी है। लेकिन अगर सिर्फ इसकी प्रॉब्लम है, ये वाले की प्रॉब्लम है, तो आपको ये जो रबर हुक्स है इसको चेकआउट करवा लेना है। लेकिन अगर आपके रबर हुक्स जो है सही नहीं है तो आपका ये मैट जो है कभी फिक्स नहीं बैठेगा। देखिए ये प्रॉपर इसके अंदर घुसा रहता है, इसको आपको कैसे निकालना पड़ता है, इस प्रकार ये निकल जाता है एंड इसको इस प्रकार इसको दबा के आपको फिर इसको फंसाना पड़ता है। तो आप खुद चेक कीजिए आपकी गाड़ी में किस तरह की प्रॉब्लम आ रही है, एंड जैसी प्रॉब्लम आ रही है उसका सॉल्यूशन सिर्फ यही है कि अगर आपको ये जो हुक्स खराब है तो इसको आपको मैट को पूरा चेंज करवाना पड़ेगा, नया लगवाना पड़ेगा। एंड अगर आपने एक्स्ट्रा फिटेड एक्स्ट्रा मैट को इंस्टॉल करवाया है तो यहाँ से accessories का आपको ध्यान देना है कि ये जो accessories आपकी जो आ रही है इसके साथ इसको इंस्टॉल करना है, यानी कि इसके ऊपर इंस्टॉल होना चाहिए, इसके नीचे अंदर नहीं। और अगर इसके नीचे इंस्टॉल है तो, तो खिसकेगा ही, या फिर चेक कर लीजिए कहीं ये फट तो नहीं गया है आपका। तो ये थी आज की वीडियो एंड आपके लिए पर्टिकुलर वीडियो कि आपको जो प्रॉब्लम आ रही है तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है कि नहीं हो सकती है, चेक जरूर चेक जरूर कर लीजिएगा। Thank you so much for watching, love you all guys, bye.